काफी ज्यादा अच्छा कुश्चन है, कुश्चन में हमें 50 बोक्स दिये गए हैं और 50 लोग हैं जो first person है, वो हर एक बोक्स में एक-एक मारबल डालता है, जो हमारा second person है, वो हर दूसरे बोक्स में 2 मारबल डालता है, तो 2 मारबल वो इसमें डालेगा, फिर 4th box में 2 marble डालेगा वो इसी तरह ये चलता रहेगा जो हमारा 3rd person है वो हर 3rd box में 3 marble डालेगा ये process तब तक चलता रहेगा जब तक 50th person 50th box में 50 marble डाल जाता हमें बताना है total number of marbles कितने होंगे 50th box में ये हमारा 1st box था, ये 2nd box था, ये 3rd box था, ये 4th box था और ये हमारा 50th box था, ठीक है, अगर मैं 50 के factors निकालूँ तो ये हो जाएंगे, रू से जाएगा 25, 5 से जाएगा, 5, ये 5 से जाएगा, ये हो जाएगा 1, तो मैं 50 को लिख सकता हूँ, 2 into 5 into 5 into 1 भी लिख सकता हूँ मैं, तो हम कह सकते हैं, जो 1st person होगा, वो 50th box में marble डालेगा, जो हमारा 2nd person होगा, वो भी 50th box में marble डालेगा, उसके बाद, जो 3rd person होगा, वो 50th box में marble नहीं डालेगा, क्योंकि 50 divisible नहीं है 3 से, 4th person भी 50th box में marble डालेगा, उसके बाद आएगा 5th person, ज क्योंकि 50 डिविजिवल है 5 से इसी तरह से जो हमारा 10th person होगा वह 50th box में 10 marbles डालेगा जो हमारा 25th person होगा वह 25 marbles डालेगा 50th box में और जो हमारा 50th person होगा वह 50 marbles डालेगा 50th box में बाकि कोई भी persons हमारे 50th box में कोई भी marble नहीं डालेंगे क्योंकि 50 उसे divisible नहीं है तो total number of marbles in 50th box will be 1 plus 2 plus 5 plus 10 plus 25 plus 50 अगर हम इन सबको add करेंगे तो आजागा 93 यह हमार option number 4 अब इस question में हमें खाली 50 box दिये गए थे लेकिन अगर इस question में हमारे 50 की जगा काफी ज्यादा box होते माल लो 500 box होते या फिर और भी ज्यादा 5000 box होते तो इस तरह की questions को हम कैसे solve करते हम ऐसे एक एक करके तो सारे number नहीं निकालते और उन एड नहीं करते इसके लिए एक general formula हम सीख लेते हैं जैसे हाँ पर हमें number दिया गया था 50 हमें 50th box में number निकालने थे n को माल लिखता हूँ P1 की power a1 into P2 की power a2 into dash dash Pn की power a1 P1 P2 to Pn हमारे prime numbers हैं जो की n के factors में आएंगे a1 a2 to an in different prime factors की powers होंगी तो यहां पर हमारा n था 50 तो मैं 50 को लिख सकता हूँ 2 into 5 to the power 2 थीक है अगर यहां पर मैं n के सभी factors सा sum करूँ sum of all the factors of n वो हो जाएगा P1 a1 plus 1 minus 1 divided by P1 minus 1 into P2 a2 plus 1 minus 1 divided by P2 minus 1 वो यह चलता रहेगा end term तक ठीक हैं जैसे इस question में हमारा P1 था 2 and P2 था 5 P1 हमें दिया गया है 2 P2 है हमारा 5 a1 है हमारा 1 and a2 है हमारा 2 अगर मैं इसे put कर दूँ दिये गए फोरूम ले में तो यह P1 हो जाएगा 2 a1 है 1 1 plus 1 हो जाएगा 2 minus 1 divided by P1 minus 1 P1 है 2 2 minus 1 into P2 है 5 a2 है 2 2 plus 1 minus 1 divided by 5 minus 1 क्लिये रहे हैं अगर इसे में आगे solve करूम तो यह हो जाएगा 3 divided by 1 into 5 की पावर 3 होता है 125 माइनस 1 divided by 4 यह हो जाएगा 3 into 124 by 4 यह हो जाएगा 3 into 31 यह हो जाएगा 93 इस केस में भी हमारा सेमी अंसर आएगा जो कि हमारा पिछले केस में आया था तो अगर जब भी बड़ा नंबर दिया होगा तो हम इस तरह से सुल्व करेंगे उसमें यह वादा जनरल फोर्मूला लगा देंगे गर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें इसे शेयर करें अपने दोस्तों में ताकि वह भी इस वीडियो को लाब उठा सकें अगर चैनल को आपने अभी से करें अगर आप चाहते हैं हमारी नए वीडियो आते ही आपको पता चल जाए तो पैल आइकन को जुरूर दबाएं